तो दोस्तों 1 दिसंबर 2022 को इंडिया के अंदर सीबीडीसी यानी digital currency को लॉन्च कर दिया गया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि एक्चुअल में ये सीबीडीसी digital currency क्या है और ये digital currency किस प्रकार वर्क करेगी। जो आपके फिजिकल नोट आते हैं सौ रुपए के, दो सौ रुपए के, पांच सौ रुपए से, इससे हटकर किस प्रकार ये जो digital currency है, सीबीडीसी digital currency है, ये किस प्रकार वर्क करेगी और गवर्नमेंट आरबीआई के द्वारा ये जो digital currency है ये क्यों लॉन्च की गई है, इससे गवर्नमेंट को क्या-क्या बेनिफिट हो सकते हैं और साथ ही साथ जो एक आम व्यक्ति है जो इस करेंसी को यूज करेगा, उस आम व्यक्ति को, आम नागरिक को इस करेंसी से कौन-कौन से बेनिफिट, कौन-कौन से फायदे हो सकते हैं। और दोस्तों ये जो करेंसी है डिजिटल सीबीडीसी करेंसी है, इस करेंसी को यूज करने के लिए आपको कौन सी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करनी है, ये एप्लीकेशन आपको कहां से मिलेगी और किस प्रकार इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का प्रोसेस है। और दोस्तों अभी जो सीबीडीसी करेंसी है वो कौन-कौन से बैंकों के द्वारा ये जो सुविधा है दी जा रही है, कौन-कौन से स्टेट में ये सुविधा दी जा रही है, सारी चीजें इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में आप लगातार बने रहे और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो ये सीबीडीसी digital currency है ये क्या है। दोस्तों जिस प्रकार आपके फिजिकल नोट होते हैं, कागज के नोट होते हैं सौ रुपए के, दो सौ रुपए के, पांच सौ रुपए के, इस करेंसी से बिल्कुल ही हटकर ये सीबीडीसी digital currency है। जिस प्रकार आपके फिजिकल नोट होते हैं सौ रुपए के, दो सौ रुपए के, सेम इसी प्रकार आपको बिल्कुल डिजिटली टोकन दिए जाएंगे, जो कि ये टोकन सौ रुपए का होगा, दो सौ रुपए का होगा, बीस रुपए का होगा, दस रुपए का होगा। आपके मोबाइल में ये टोकन आपको दिखाई देगी, मात्र और मात्र आप इनको देख सकते हैं, इनको छू नहीं सकते। जिस प्रकार आप अपने फिजिकल नोट को छू सकते हैं, टच कर सकते हैं, इसी प्रकार आपको टोकन दिए जाएंगे आपको मोबाइल के अंदर। इन मोबाइल के अंदर इन टोकन को आप देख सकते हैं और ये टोकन दस रुपए से लेकर हजार रुपए तक के टोकन होंगे, जो कि बिल्कुल नोट की तरह आपको दिखाई देंगे। और इन टोकन को आप डिजिटल ही किसी को भेज सकते हैं, किसी को ट्रांसफर कर सकते हैं और आप खुद भी इन टोकन को आप ले सकते हैं। जब चाहे आपको एक मोबाइल एप्लीकेशन दी जाएगी बैंक के द्वारा, इस मोबाइल एप्लीकेशन से आप अपने बैंक के द्वारा इन टोकन को लोड कर सकते हैं, जो कि आपका फिजिकल पैसा होगा। वो फिजिकल पैसा आपके टोकन के रूप में ट्रांसफर होकर आपको अपने मोबाइल के एप्लीकेशन में दिखाई देगा और इन टोकन के जरिए ही आप शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। साथ ही में यहाँ पर मर्चेंट भी सेट किए जाएंगे, मर्चेंट बारकोड लगाए जाएंगे। इन बारकोड को आप अपने फोन पे, पेटीएम या गूगल पे से स्कैन नहीं कर सकते। यहाँ पर बैंक के द्वारा जो आपको एप्लीकेशन दी जाएगी उसी एप्लीकेशन से उस मर्चेंट बारकोड को आप स्कैन करके आपकी जो टोकन है उनको आप सेंड कर सकते हैं और आपके जरूरत का सामान आप परचेज कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो digital currency है किस प्रकार काम करेगी, जिस प्रकार दोस्तों आपका फिजिकल पैसा है, आपके फिजिकल रुपए हैं, सौ रुपए के नोट, पांच सौ रुपए के नोट, सेम इसी प्रकार से ये जो सीबीडीसी digital currency है सेम इसी प्रकार से काम करेगी। और मात्र आप इस करेंसी को फिजिकल दे नहीं सकते हैं, आप अपने फोन के थ्रू ही इस करेंसी को ट्रांसफर कर सकते हैं और ये करेंसी आप विदाउट इंटरनेट के भी ट्रांसफर कर सकते हैं। इस करेंसी के कुछ सीरियल नंबर आपके मोबाइल में दिखाई देंगे, इन नंबर के थ्रू आप विदाउट इंटरनेट के भी इस करेंसी को मर्चेंट अकाउंट पे ट्रांसफर कर सकते हैं। जिस जगह से आप शॉपिंग कर रहे हैं उस जगह से विदाउट इंटरनेट भी इस करेंसी को आप ट्रांसफर कर सकते हैं, जो कि काफी अच्छी बेहतरीन सुविधा है। अब दोस्तों यहां पर हम सबसे बड़ी बात कर लेते हैं कि जो गवर्नमेंट आरबीआई है ये डिजिटल सीबीडीसी करेंसी क्यों लॉन्च कर रही है, इस करेंसी से गवर्नमेंट को, आरबीआई को क्या बेनिफिट, क्या फायदा हो सकता है। दोस्तों ये जो सीबीडीसी digital currency है इससे सबसे ज्यादा फायदा गवर्नमेंट आरबीआई को ही होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आपकी जो फिजिकल नोट होते हैं उसकी बनावट में, उसकी छपाई में आरबीआई गवर्नमेंट को काफी ज्यादा खर्चा बैठ जाता है और इन नोटों की सिक्योरिटी में, बैंक में डिपॉजिट करने से लेकर एटीएम तक डालने में, सिक्योरिटी में काफी ज्यादा खर्चा गवर्नमेंट को हो जाता है। इसकी वजह से यहां पर ये जो सीबीडीसी digital currency है उसको लाया गया है। और साथ ही साथ पुराने नोट होते हैं वो बैंकों में आप लोग जमा कराते हैं उन और पुराने नोट के बदले नए नोट लेते हैं, उनकी छपाई के अंदर जो खर्चा गवर्नमेंट को बैठता है ये सभी खर्चे अब गवर्नमेंट को काफी कम हो जाएंगे इस डिजिटल, इस सीबीडीसी करेंसी की वजह से। इसलिए गवर्नमेंट ये जो करेंसी है ये लॉन्च कर रही है। दोस्तों इस करेंसी से एक आम व्यक्ति को, आम नागरिक को भी छोटे मोटे बेनिफिट हो सकते हैं। जैसे फिजिकल काफी सारे नोट अपने पॉकेट में वो लेकर घूमने की बजाय वो फोन से ही इस digital currency का लेन देन कर सकते हैं और इससे लूटपाट में काफी ज्यादा बेनिफिट एक आम व्यक्ति को, एक आम नागरिक को हो सकता है। अब दोस्तों हम यहां पर बात कर लेते हैं कि इस करेंसी को आप किस प्रकार यूज कर सकते हैं। दोस्तों आपका जिस बैंक में अकाउंट है उस बैंक की आपको एक एप्लीकेशन सीबीडीसी करेंसी एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करनी होगी और उस एप्लीकेशन के थ्रू ही दोस्तों आप इस करेंसी को यूज कर सकते हैं, इस करेंसी को ट्रांसफर कर सकते हैं। आपका किसी भी बैंक में अकाउंट है, एसबीआई में, यस बैंक में, आईडीएफसी में, फिर आईसीआईसीआई बैंक में, अगर इन बैंक में आपका अकाउंट है तो ये digital currency वाली एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करके यहां से इस करेंसी का आप लेन देन कर सकते हैं। यहां पर दोस्तों जरूरी नहीं है कि आपका इस बैंक में अकाउंट ही हो, यहां पर तीन अकाउंट इन एप्लीकेशन के थ्रू आप बना सकते हैं, basic account and Aadhaar eKYC से अकाउंट, और आपके बैंक के थ्रू भी आप अकाउंट बना सकते हैं। यहां पर बैंक की जो एप्लीकेशन मिलेगी उस एप्लीकेशन में ही आप इस करेंसी का लेन देन कर सकते हैं। यहां पर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से इस करेंसी का आप लेन देन नहीं कर सकते। जैसे थर्ड पार्टी जो एप्लीकेशन है, फोन पे है, पेटीएम है, भीम यूपीआई है या फिर जो भी गूगल पे एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के थ्रू आप इस करेंसी digital currency का लेन देन नहीं कर सकते हैं। पर्टिकुलर बैंक की एप्लीकेशन के थ्रू ही आप इन digital currency का लेन देन आप लोग कर सकते हैं। वीडियो में मैं आगे आपको बताऊंगा कि कौन सी ये एप्लीकेशन है और किस प्रकार इस एप्लीकेशन के इंस्टॉल करने का प्रोसेस रहने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं फिलहाल की बात कर लेता हूं तो इस digital currency का जो अभी ये प्रोजेक्ट है ये पायलट प्रोजेक्ट है, डेमो प्रोजेक्ट है। तो अभी फिलहाल चार ही बैंकों में डेमो प्रोजेक्ट के रूप में इस करेंसी को लॉन्च किया गया है। जो पहला बैंक है एसबीआई है, दूसरा बैंक है आईडीएफसी बैंक है, तीसरा बैंक है आईसीआईसीआई बैंक है, जो चौथा जो बैंक है वो यस बैंक है। इन चार ही बैंक में अभी डेमो पायलट प्रोजेक्ट के रूप में इस करेंसी को यूज किया जा रहा है और साथ ही साथ चार स्टेट में ही इस करेंसी का लेन देन अभी चालू किया गया है, जो कि स्टेट है दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु एंड भुवनेश्वर। अगर इन चार स्टेट से आप बिलोंग करते हैं तो दोस्तों बैंक के द्वारा जो एप्लीकेशन आपको मिली होगी उस एप्लीकेशन से आप इस digital currency का लेन देन आप लोग कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब आपको मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे लेके चलता हूं और मैं आपको दिखाता हूं कि कौन सी ये एप्लीकेशन है और किस प्रकार इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का प्रोसेस रहेगा। मैं आपको बता दूं दोस्तों हर बैंक की यहां पर अलग-अलग एप्लीकेशन ही आप इंस्टॉल करके इस करेंसी को use कर सकते हैं।
दोस्तों जैसा कि video में मैंने पहले आपको बताया था कि ये जो ई रुपीज़ का फीचर है ये चार ही बैंकों में और चार ही स्टेट में अभी रोल आउट किया गया है। तो मैंने जो चार स्टेट बताए थे उन स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं तो दोस्तों आप ई रुपीज़ की इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर सकते हैं, क्योंकि आपके बैंक के द्वारा आपको ई रुपीज़ की ये एप्लीकेशन प्रोवाइड करवा दी गई होगी। तो मेरे बताए गए स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको क्या करना है, आप यहाँ पर देख सकते हैं आईसीआईसीआई बैंक या फिर एसबीआई बैंक की ई रुपीज़ एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन अभी आपको प्ले स्टोर पर देखने को नहीं मिलेगी, तो इस एप्लीकेशन का लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा। और अगर आप मेरे बताए गए स्टेट से बिलोंग करते हैं तो ये एप्लीकेशन आपके बैंक के द्वारा आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो जब कभी भी आपको ये एप्लीकेशन मिल जाती है, रोल आउट हो जाती है, तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन का फर्स्ट इंटरफेस कुछ इस प्रकार से दिखाई दे जाएगा। तो यहाँ पर आपको एंटर के बटन पर क्लिक करना है एंड आपको अलाउ के बटन पर क्लिक करना है एंड आपको फिर से अलाउ के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद में आपके सामने कुछ टर्म एंड कंडीशन देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर इन टर्म एंड कंडीशन को आपको यहाँ पर एक्सेप्ट कर देना है एंड यहाँ पर आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है एंड फिर से आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद में आप यहाँ पर देखोगे रजिस्टर स्टार्ट पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपकी जो भी सिम है उस सिम का आपको सिलेक्शन यहाँ पर कर देना है जो भी आपके बैंक से अटैच हो। इसके बाद में आपको वेरीफाई सिम के बटन पर क्लिक करना है। आप जैसे ही वेरीफाई सिम के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका सिम का वेरिफिकेशन यहाँ पर किया जाएगा और जब आपका यहाँ पर सिम का वेरिफिकेशन कंप्लीटली हो जाता है तो यहाँ पर अकाउंट बनाने का प्रोसेस आपको दिखाई देता है। आप बैंक के थ्रू भी यहाँ पर अकाउंट बना सकते हैं, साथ ही साथ विदाउट बैंक के थ्रू भी आप यहाँ पर अकाउंट बना सकते हैं और आप अपने आधार ई के वाई सी कंप्लीट करके भी यहाँ पर अकाउंट बना सकते हैं।
ये ज़रूरी नहीं है कि आपके पास में बैंक में आपका खाता ही हो। अगर आपका खाता आपके बैंक में नहीं है तो आप खुद से भी यहाँ पर एक अकाउंट जनरेट करके digital currency का लेन देन आप लोग कर सकते हैं। लेकिन विदाउट अकाउंट और विदाउट केवाईसी अगर आप digital currency का लेन देन करते हैं तो आप एक सीमित पैसों का ही लेन देन कर सकते हैं। यहाँ पर आप अधिक पैसों, अधिक digital currency का लेन देन नहीं कर सकते। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा सिम का वेरिफिकेशन यहाँ पर फेल्ड हो चुका है और यहाँ पर लिखा हुआ है unable to process register the movement please try after later. यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो जिस स्टेट में ये ट्रायल पर काम चल रहा है उस स्टेट से हम यहाँ पर बिलोंग नहीं करते हैं, क्योंकि दोस्तों अब ये जो सुविधा है, अब ये जो फीचर है अभी चार ही स्टेट में लाइव किया गया है और जिन जिन स्टेट में ये फीचर लाइव किया गया है उन स्टेट से हम बिलोंग नहीं करते हैं। तो दोस्तों जब भी ये फीचर हमारे स्टेट में आ जाता है तो हमारे चैनल पर आपको जल्दी से एक और वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा जानकारी मिली होगी, काफ़ी हेल्प मिली होगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही किसी नए और यूनिक वीडियो के साथ में। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।